Jagdish raj ने अपने पुलिस वाले फिल्मी करियर में कोई वैरायटी नहीं रखी। वो एक जैसे पुलिस वाले बने रहे। उन्होंने कभी रिश्वत नहीं ली, कभी किसी को भला बुरा नहीं कहा, गाली नहीं दी, किसी को डराया नहीं, धमकाया नहीं, कोई थर्ड डिग्री नहीं दी, जबरन वसूली नहीं की, एनकाउंटर नहीं किया, कोई सबूत इकट्ठा नहीं किया, किसी से दुश्मनी नहीं रखी। तुम्हें पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया है, बचने का कोई रास्ता नहीं है, अपने आप को कानून के हवाले कर दो। Bollywood में सबसे ज्यादा यूज की गई लाइंस में से एक लाइन ये भी थी। सेवेंटीज एटीज में तो हर तीसरी फिल्म में ये लाइन यूज की जाने लगी थी, क्योंकि उन दिनों क्राइम बेस्ड फिल्मों का चलन था और आप तो जानते ही हैं कि जहां क्राइम होता है वहां पुलिस होती है, क्योंकि कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। हालांकि इन लंबे हाथों वाले कानून के पैर शायद छोटे रहते होंगे, तभी Bollywood फिल्मों में पुलिस कभी समय पर नहीं पहुंच पाती थी। हीरो द्वारा गुंडों को धूल चटाकर अपनी मां बहन को बचाने और सबसे जिगरी दोस्त को गंवाने के बाद पुलिस लंगड़े लूले हो चुके गुंडों को जेल ले जाने के लिए ही आती थी। ये थी हमारी फिल्मी पुलिस। अब जब पुलिस की बात हो ही रही है तो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का तमगा लिए एक एक्टर के बारे में बात करना जरूरी है, जिन्होंने सबसे ज्यादा बार पुलिस की वर्दी पहन फिल्मों में गुंडों को सलाखों के पीछे पहुंचाया है। इससे पहले कहना चाहूंगा कि नॉर्मली हमारे देश में कुछ वीवीआईपीज हैं जिन्हें सिक्योरिटी चेक की जरूरत नहीं होती। ये प्रोटोकॉल है कि प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, एम्बेसडर्स, जज, चीफ मिनिस्टर, दलाई लामा और वो लोग जिन्हें एसपीजी प्रोटेक्शन मिली हुई है, उनकी कभी भी सिक्योरिटी चेकिंग नहीं होगी। इन सारे वीवीआईपीज की लिस्ट में एक नाम रह जाता है जो अनऑफिशियली इस लिस्ट में फॉल करता है। उन्हें मेटल डिटेक्टर से जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी। एयरपोर्ट्स या अन्य स्थलों पर उनकी भी तलाशी नहीं होती थी। एयरपोर्ट पर अधिकारी खुद उन्हें जहाज तक लेकर जाया करते थे। ये सब इसलिए कि उस शख्स को ये सब अपना हीरो मानते थे और उन्हीं में से एक मानते थे, यानी वर्दी वाला। ये कोई और नहीं, ये थे फिल्म एक्टर Jagdish raj. सिर्फ एयरपोर्ट सिक्योरिटी ही नहीं, बल्कि जब कभी Jagdish raj को ट्रैफिक पुलिस गाड़ी में देख लेते तो सैल्यूट करते और कभी उनका चालान भी नहीं कटता था, चाहे कभी गलती से उनसे ट्रैफिक रूल्स टूट भी जाए। और कभी उन्हें ट्रैफिक रूल्स के चलते पकड़ा भी गया तो केवल उनके ऑटोग्राफ और एक फोटो खिंचवाने भर से वो छूट भी जाया करते थे। ऐसा था इस एक्टर का कद, उनकी पॉपुलैरिटी।
किसी एक जगह भी तो अपने आप को नहीं छुपाता।
हाउसिंग सोसाइटी के गार्ड्स उन्हें देखते ही सब खड़े हो जाते थे, मानो वो रियल के पुलिस ऑफिसर हैं। अब जिस इंसान ने पांच दशक तक फिल्मों में वर्दी पहनी हो, उसका इस तरह का रुतबा तो बन ही जाता है। अपने करियर की 250 फिल्मों में से Jagdish raj ने 144 बार पुलिस इंस्पेक्टर का किरदार निभाया है और इस 144 बार सेम किरदार को निभाने के चलते उनका नाम Guinness book of world record में शामिल है। Jagdish raj ने बाकी बची फिल्मों में कुछ अलग तरह के किरदार भी किए हैं, जैसे 1975 की एक महल हो सपनों का, इस फिल्म में वो विलन के किरदार में थे।
1961 की प्यार का सागर और 1976 की दो अनजाने में एक डॉक्टर का किरदार, उन्नीस सौ उनसठ की धूल का फूल और उन्नीस सौ तिरानवे की इंसानियत का देवता में जज की भूमिका। लेकिन उनकी पहचान, उनकी शोहरत और उनका घर चलता था पुलिस के किरदार से। हालाँकि उन्होंने जितनी बार पुलिस की भूमिका निभाई है, उस हिसाब से तो उन्हें पुलिस विभाग से पेंशन मिलनी चाहिए। जोक से पार्ट। एक Hollywood कास्टिंग डायरेक्टर ने ही गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड वालों को मुंबई इनवाइट किया और Jagdish raj के लगातार पुलिस वाले किरदार किए जाने को लेकर बताया और कहा कि पता करें कि क्या ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है कि किसी एक एक्टर ने इतनी सारी फिल्मों में एक जैसा किरदार निभाया हो। आखिरकार उनके नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड हो गया, जिसके बाद फिल्म इंडस्ट्री ने उन्हें सम्मान देते हुए उन्नीस सौ सतासी की लोहा और उन्नीस सौ नवासी की नाइंसाफी में पुलिस कमिश्नर का रोल दिया। इन दोनों फिल्मों से पहले यानी वर्ल्ड रिकॉर्ड का तमगा पाने से पहले वो केवल इंस्पेक्टर के रोल ही किया करते थे।
I am sorry अमर, मैं मजबूर हूँ।
इतने सालों में उनका कभी प्रमोशन नहीं हुआ था फिल्मों में, लेकिन रिकॉर्ड उनके नाम होने के बाद फिल्म में उनकी डेजिग्नेशन बढ़ा दी गई। इवन 2004 में उनकी आखिरी फिल्म रिलीज हुई थी जिसका नाम था मेरी बीवी का जवाब नहीं। इस फिल्म में उन्होंने डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का किरदार निभाया था।
आ, मेरी वाली भी जबान की बहुत फ्रैंक है।
Jagdish raj ने फिल्मों में अपना करियर एक बाल कलाकार के तौर पर शुरू किया था, जब उन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस की एक ही रास्ता फिल्म में पहली बार काम किया था। लेकिन उनकी पहली फिल्म थी 1955 की सीमा, जिसमें उन्होंने एक डॉक्टर का किरदार निभाया था। हालाँकि वो डॉक्टर के रोल में भी टाइपकास्ट हो सकते थे, लेकिन उन्हें तो भविष्य में पुलिस बनना था, तो वो आगे फिल्मों में डॉक्टर कम और पुलिस वाले ज्यादा बने। पहली बार उन्होंने देवानंद की 1956 में रिलीज्ड फिल्म सीआईडी में पुलिस का किरदार निभाया था
कैसा इश्तहार?
शादी का।
और यहीं से उनके पुलिसिए करियर की शुरुआत हुई थी।
हमने कुछ दिन पहले एक क्विज क्वेश्चन में पूछा था कि 90s के Bollywood का वो कौन सा गाना था जिसमें सिंगर की हर लाइन को कोरस में रिपीट किया गया है। बहुत सारे जवाब मिले हमें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सही जवाब नहीं मिला। मुझे लगता है जिन्होंने सारा ज़माना हसीनों का दीवाना सॉन्ग बताया वो इस आंसर के सबसे क्लोज थे। हालाँकि उस गाने में भी कुछ लाइंस कोरस ने नहीं गाई थी। तो हम बताते हैं इसका सही जवाब। ये गाना है हीरो नंबर वन फिल्म से।
यूपी वाला ठुमका लगाओ, हीरो जैसे नाच के दिखाओ।
फन फैक्ट ये है कि 1928 में पाकिस्तान के सरगोधा में जन्म लेने के बाद Bollywood में फिल्में ज्वाइन करने से पहले वो रॉयल इंडियन एयरफोर्स में काम करते थे। ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात है। उस वक्त वो रियल लाइफ में खाकी पहनते थे। उस वक्त रॉयल इंडियन एयरफोर्स की यूनिफॉर्म खाकी ही थी। इसके बाद फिर मेडिकल इश्यूज की वजह से उन्होंने जॉब छोड़ दिया। फिल्मों में हमने पुलिस के अनेकों रूप देखे, कभी ईमानदार, कभी भ्रष्ट, कभी विलन, तो कभी गरीबों की मदद करने वाला। लेकिन Jagdish raj ने अपने पुलिस वाले फिल्मी करियर में कोई वैरायटी नहीं रखी। वो एक जैसे पुलिस वाले बने रहे। उन्होंने कभी रिश्वत नहीं ली, कभी किसी को भला बुरा नहीं कहा, गाली नहीं दी, किसी को डराया नहीं, धमकाया नहीं, कोई थर्ड डिग्री नहीं दी, जबरन वसूली नहीं की, एनकाउंटर नहीं किया, कोई सबूत इकट्ठा नहीं किया, किसी से दुश्मनी नहीं रखी।
केवल वेतन के पैसों पर जिंदगी गुजारने वाले वो पुलिस ऑफिसर बने रहे, जिससे न ज्यादा आशा रहती थी और न किसी को उनसे बैर रहता था। उनके कुछ यादगार पुलिस वाले किरदारों की बात करें तो 1960 की काला बाजार, 1961 की हम दोनों, 1970 की इल्जाम, 1975 की दीवार, 1977 की आईना, 1978 की डॉन, 1980 की सिलसिला और नसीब, 1982 की शक्ति और 1983 की मजबूर फिल्में याद आती हैं। आम एक्टर से अलग Jagdish raj घर से ही पुलिस की वर्दी में सेट पर पहुंचते थे, क्योंकि उन्होंने घर पर ही दो तीन वर्दियां सिलवा कर रखी हुई थी। जाने कितनी ही बार लोग उन्हें असली पुलिस वाला समझ बैठते होंगे। Jagdish raj की बेटी अनीता राज एक सफल एक्ट्रेस रही, वहीं उनके बेटे बॉबी राज एक सफल डायरेक्टर प्रोड्यूसर रहे थे, जिन्होंने 1986 की संजय दत्त की फिल्म मेरा हक से करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद उन्होंने अगेन संजय दत्त और रवीना टंडन के साथ उन्नीस सौ चौरानवे में फिल्म प्रोड्यूस की जमाने से क्या डरना। ये बड़े अचंभे की बात थी कि बॉबी राज द्वारा निर्मित या निर्देशित किसी भी फिल्म में Jagdish raj ने काम नहीं किया था। बॉबी राज का कहना था कि अगर स्क्रिप्ट में उनके लिए किसी तरह का रोल होगा तभी उन्हें फिल्म में लिया जाएगा। मतलब ईमानदारी थी उस वक्त। Jagdish raj की ग्रैंड डॉटर यानी बॉबी राज की बेटी सोनाक्षी एक फैशन डिजाइनर है। उनकी दूसरी ग्रैंड डॉटर मालविका मॉडल है और हाल ही में डैनी के बेटे रिनजिंग डेंजोंगपा के साथ स्क्वाड फिल्म में नजर आई थी। आई होप कि episode आपको अच्छा लगा होगा, कुछ नया जानने को आपको जरूर मिला होगा। Jagdish raj आपको किस फिल्म में सबसे ज्यादा प्रभावित करते दिखे, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। That's all for today friends, be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए episode के साथ। तब तक के लिए।